Hello friends, INVESTFOREVER में आपके एक बार फिर से स्वागत है। और आज बात करने वाले हैं एक बार दोबारा से Nifty, Nifty bank as well as NIFTY IT और सभी जितने भी ये इंडेक्सेस हैं उनका एक बार रिव्यू करेंगे, क्योंकि अगर हम देखें तो आज के दिन एक मैसिव करेक्शन आती हुई दिखाई दी है। हमें लग गया था कि मार्केट यहाँ पर थम गई है, बट यहाँ पर इस बार थोड़ी सी ये मैसिव करेक्शन आती हुई दिखाई दे रही है और यहाँ पर NIFTY 50 में ज़्यादा करेक्शन आती हुई दिखाई देगी। तो आइए बात करते हैं, उससे रिलेटेड जानते हैं। बट बिफोर the video में आगे बढ़े रिक्वेस्ट करूंगा आप हमारे चैनल INVESTFOREVER को सब्सक्राइब करें, शेयर करें फैमिली फ्रेंड्स के साथ, ताकि इस तरीके की वीडियो डेली बेसिस से मिलती रहे। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन कुछ नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करनी है। और ऐसे नाजुक वक्त में अगर आपको हमारी सर्विसेज की जरूरत है स्टॉक मार्केट से रिलेटेड, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में नंबर है, आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और वहां पर हम बात करके एक अच्छे पोर्टफोलियो एट that moment जहां पर स्टॉक्स अच्छे अच्छे गिरे हुए हैं, एक पोर्टफोलियो क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ पर वीडियोज डेली बेसिस पर बनाई जाती है, जाके देखिए, अच्छी खासी वीडियोज है, इधर भी अच्छे अच्छे शेयर्स आपको बताए गए हैं। तो हम चलते हैं और जानते हैं। तो सबसे पहले हम बात कुछ एक डेटा देखेंगे। यहाँ पर देखिए डेटा, तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे एफ आई एस कंटिन्यूअसली यहाँ पर बेचते हुए दिखाई दे रहे हैं। ओके, यहाँ पर अगर हम देखें अभी तक इस महीने में लगभग सोलह हजार छह सौ ग्यारह, लगभग दो बिलियन डॉलर यहाँ पर से यहाँ पर निकाल चुके हैं इस महीने के तक। और बात करें डी आई एस की, तो डी आई एस पैसे तो डाल रहे हैं पिछले तीन चार महीने, तीन चार दिन से, बट अगर बात करें उससे पहले डी आई एस भी यहाँ से पैसे निकाल रहे थे। और अगर हम यहाँ पर देखें तो देखिए इन्होंने भी लगभग सात सौ आठ करोड़ रुपए ही यहाँ से निकाले भी है। तो अभी डाल रहे हैं, बट पहले ये निकाल रहे थे, उससे पहले एफ आई एस बीच में डाल रहे थे, तो यहाँ पर ये निकाल रहे थे। तो ये चलता रहता है और ये मार्केट का रूल है, ये नियम है। इसमें आप किस तरीके से आप पैसा कमा सकते हैं वो हम यहाँ पर बता देंगे, कोई इशू नहीं है। बट हम यहाँ पर देखें तो एक अच्छी खासी सेल ऑफ यहाँ पर आती हुई दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर हम देखें तो दिवाली यहाँ पर नजदीक है और यहाँ पर ये पूरा महीना यहाँ पर दो एक और एक दिन और यहाँ पर बचा हुआ है कल का ट्रेडिंग सेशन। और जैसे कि मेरा अनुमान ही था कि दो वीक तो कंटिन्यूअसली यहाँ पर गिरावट होती रहेगी, तो यहाँ पर दिखा भी था। तो एक दिन यहाँ पर अच्छी खासी अगर हम यहाँ पर ये कैंडल देखें तो यहाँ पर अच्छी खासी जंप हमें नजर आई थी, बट एक उसके बाद देखें तो एक कंटिन्यूअसली यहाँ पर गिरावट होती है ना। अब देखते हैं NIFTY 50 का व्यू। अगर हम NIFTY 50 के व्यू की अगर बात करें तो यहाँ पर देखिए ये जो एक सपोर्ट लेती हुई नजर आ रही है ना, ये सपोर्ट यहाँ पर नजर आ रहा है लगभग सत्रह हजार पांच सौ छप्पन रुपए के आसपास। पहला सपोर्ट की बात करें तो सत्रह हजार पांच सौ छह सौ रुपए के आसपास का ये सपोर्ट मेन सपोर्ट है और मुझे नहीं लगता है इसे यहाँ पर ब्रेक करेगा। तो कल की डेट में NIFTY 50 में एक और मैसिव गिरावट आ सकती है और फिर नेक्स्ट वीक से जब ये मार्केट चलना शुरू करेगा तो एक अच्छा खासे तरीके से यहाँ पर चलना, मूव करना शुरू करेगा। तो इसके लिए एक दिन की और गिरावट I think यहाँ पर मार्केट में है, इसलिए आप बेहतरीन शेयर जो यहाँ पर गिरे हुए उन्हें पिक करना शुरू कर दीजिए। और यहाँ पर मार्केट लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट का अभी रहा नहीं है। ओके, अगर आप सोचेंगे कि मैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करूंगा और छोड़ दूंगा, तो अगर आप टाइम दे सकते हैं अच्छे खासे स्टॉक्स में, आपने ले रखे हैं अच्छे अच्छे स्टॉक्स, तो फिर कोई इशू वाली बात नहीं है, फिर तो ऊपर नीचे चलते ही रहेगा। बट अगर बात करें ये मार्केट है, आपको अच्छा खासा मौका देता है एग्जिट करने का, अच्छा खासा मौका दे रहा है एंट्री करने का। तो यहाँ पर देखिए अभी अगर आप एंट्री करते हैं तो ये जो एंट्री लेवल है एक बेहतरीन एंट्री लेवल है, उसके बाद चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई देंगी, सीधे एक से दो वीक चीजें ऊपर की तरफ जाती हुई दिखाई देंगी। अगर बात करें तो नेक्स्ट मंथ 15 तारीख तक समझिए कि दो वीक ट्रेडिंग, दो ट्रेडिंग सेशन हो जाएंगे तब तक, और ये तब तक चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई देंगी, फिर उसके बाद दोबारा एक सेल ऑफ आता हुई दिखाई दे सकती है। तो यही मार्केट में अभी तक चल रहा है, तो अभी इसका फायदा उठाइएगा और इस फायदा उठाने के बाद आप अच्छे तरीके से इसका फायदा उठा के आप अच्छे तरीके से ऊपर की तरफ जा सकते हो। थोड़ा सा संभल के चीजें करिए। ओके, यहाँ पर स्विंग ट्रेडिंग के पर्पज से चीजें लीजिए, ऊपर जा रही है चीजें बेचिए, अपने इंडिविजुअल स्टॉक्स को बेचिए और ये इंडेक्स को देखने बार बार देखिए, इनसे हमें आइडिया लगता है। इसके अलावा बात करते हैं एक और NIFTY MIDCAP की हम बात कर लेते हैं। NIFTY MIDCAP वन फिफ्टी की अगर हम बात करें तो देखिए दोबारा इसने इसी लेवल पे सपोर्ट ले लिया है, बट मुझे लग रहा है एक दिन की जब गिरावट निफ्टी में भी होगी, NIFTY 50 में भी होगी, तो दोबारा इसमें हो सकती है। और ये शेयर अगर हम बात करें चार ग्यारह सौ ग्यारह हजार चार सौ सात पे चल रहा है, तो एक यहाँ पर जो इसने सपोर्ट लिया था लास्ट टाइम, अगर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर ग्यारह हजार दो सौ सत्ताईस लगभग लगभग ये अभी एक सौ अस्सी पॉइंट और गिर सकता है। तो कल के दिन में भी लगभग वन पॉइंट सिक्स परसेंट की गिरावट दोबारा इस इंडेक्स में हो सकती है। तो इसके लिए प्रिपेयर रहिए, कोई इशू नहीं है। एक सपोर्ट यहाँ पर भी नजर आता है, ये भी बेहतरीन सपोर्ट ही है। कल की डेट में शायद मार्केट ऊपर हो जाए, बट अगर और थोड़ा सा गिरता है, जो कि मेरे हिसाब से यहाँ पर गिर सकता है क्योंकि लास्ट डे डे है, इसके बाद दिवाली का नेक्स्ट मंथ यहाँ पर शुरू होगा, तो अच्छा खासा फिर मार्केट भागता हुआ दिखाई देगा। तो ये गिरावट हो सकती है। इसके बाद एफ आई दोबारा पैसा डालते हुए दिखाई देंगे, डी I S भी अच्छा खासा पैसा डालते हुए दिखाई देंगे और चीजें यहाँ पर ऊपर की तरफ जाती हुई दिखाई देगी। और थोड़ी सी और सब चीज यहाँ पर बेहतरीन है, नंबर्स बेहतरीन आ रहे हैं, एक्सपेंसेस कुछ ज्यादा हो रहे हैं तो इसकी वजह से यहाँ पर सेल्स बढ़ती हुई नजर आ रही है, ये चीज सबसे अच्छी बात है। तो सब चीज बेहतरीन है, कोई इशू नहीं है। यहाँ पर इसी तरीके से चीज चलती है। यहाँ पर अगर हम देखें पहले भी तो देखिए चीजें ऊपर अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर भी कैंडल बनी थी, एक ऊपर जाने का एक लग रहा था कि ऊपर जा रही है, बट एक दो कैंडल ऐसी कंसोलिडेशन करके फिर नीचे आई, बट एक दो दिन बाद फिर दोबारा ऊपर जाती हुई दिखाई दी और अच्छे खासी अगर बात करें अच्छे खासे तरीके से ऊपर जाती हुई दिखाई दी है चीजें। तो इसी तरीके से चीजें चलती है, तो शायद एक आध दिन की गिरावट और हो सकती है, तो बी प्रिपेयर फॉर that. अगर हम बात करते हैं और भी NIFTY SMALL CAP की, तो NIFTY SMALL CAP की अगर हम बात करते हैं, NIFTY SMALL CAP आपके सामने है। इसमें भी देखिए अच्छी खासी यहाँ पर ये कैंडल बना दी थी इसने ग्रीन कैंडल लग रहा था कि ऊपर जाएगा और ऊपर गया, ऊपर गया भी था, बट यहाँ से अगर हम देखें फिर दोबारा एक गिरावट दोबारा होती हुई दिखाई दे रही है। जो शेयर्स यहाँ पर ऊपर जाते हुए दिखाई दे रहे थे फिर दोबारा नीचे आते हुए दिखाई दे रहे हैं। दोबारा बेहतरीन सपोर्ट यहाँ पर ले लिया है इसने। अगर कल की डेट में फिर दोबारा अगर एक गिरावट होती है तो याद रखिएगा ये गिरावट फिर यहाँ पर आके रुकेगी, जो यहाँ पर मुझे नजर आ रहा है, और यहाँ पर यहाँ पर रुकेगी उन्नीस हजार नौ हजार दो सौ पचपन पे, या फिर इस इस लेवल पर आके ओके जो इसने 50 डीएमए को तोड़ा था 9180 के आसपास, तो यहाँ पर आके रुक सकती है। यही एक बेहतरीन लेवल्स है, तो इसकी तरफ थोड़ा सा ध्यान दीजिए। यहाँ पर भी थोड़ी बहुत डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट्स की गिरावट हो सकती है, बट वो गिरावट के बाद जब चीजें चलनी शुरू होगी तो दोबारा एक अच्छी खासी रैली आती हुई दिखाई देगी, क्योंकि अपनी जो इंडेक्स है, अपने देश की जो ग्रोइंग है, जो जीडीपी है, वो ऊपर की तरफ जानी है। अच्छे खासे सब कुछ होता हुआ नजर आ रहा है, कंजप्शन अच्छा खासा है, एज वेल एज यहाँ पर चीजें अच्छी, कंपनीज अच्छे खासा चलती हुई नजर आ रही है, नंबर्स अच्छे खासे पेश हो रहे हैं, everything is looking fine, everything is doing well, और तो डरने की जरूरत नहीं है, चीजें ऊपर ही जाना है। तो इसके थोड़ा सा ध्यान दीजिए, जो गिरावट होनी थी, जो मैसिव गिरावट होनी थी वो हो चुकी है। सिंपल बाय ऑन डिप्स करिए और चीजों को, अच्छी चीजों को लीजिए, और जब चीजें एक टाइम पे आए और लगे कि यहाँ पर भाई ज्यादा भाग गई है, चुपचाप निकल जाइए, डोंट वेट, फिर दोबारा मौका मिलेगा। चीजें ऐसी तरीके से ऊपर जाएगी, फिर नीचे आएगी, फिर ऊपर जाएगी, नीचे आएगी, और ऊपर जा नीचे ऊपर नीचे ऊपर करके ऊपर ही जानी है। तो इस तरीके से थोड़ा सा ध्यान दीजिए। अब बात कर लेते हैं कुछ और चीजों की। तो NIFTY BANK की अगर हम बात करें तो यहाँ पर NIFTY BANK की बात कर लेते हैं। NIFTY BANK यहाँ पर देखिए अच्छा खासा परफॉर्म कर रहा था, यहाँ पर इस क्वार्टर में इसने अच्छे खासे जंप दी थी, और उसके बाद अगर हम यहाँ पर देखें तो एक अच्छी खासी गिरावट हमें होती हुई दिखाई दे रही है यहाँ पर। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर ये सपोर्ट लेता हुआ तो नजर आ रहा है, ओके, यहाँ पर थोड़ी बहुत शायद कंसोलिडेशन के फेज पे चले, बट अगर हम देखें तो यहाँ पर भी थोड़ी बहुत अगर गिरावट NIFTY BANK में आती है तो ऑब्वियस सी बात है का कोई ना कोई इंडेक्सेस या कोई ना कोई यहाँ पर सेक्टर पर्टिकुलर निफ्टी को या फिर पर्टिकुलर मिड कैप को या जो भी आप कहे उन्हें सपोर्ट कर रहा था, तो यहाँ पर दोबारा एक गिरावट आ सकती है। बैंकिंग में खासकर यहाँ पर मुझे लग रहा है कि थोड़ी सी और गिरावट गहरा सकती है, तो उसके लिए भी प्रिपेयर रहिए। शायद यहाँ पर ये और नीचे आ सकता है, यहाँ पर सैंतीस हजार का लेवल यहाँ पर टच कर सकता है, सैंतीस हजार अड़तीस हजार का लेवल, और फिर उसके बाद चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर थोड़ा सा प्रिपेयर रहिए, इसमें एक अच्छी खासी हजार हजार सवा सौ हजार एक हजार बारह सौ पॉइंट्स की गिरावट हो सकती है, क्योंकि यही सेक्टर सबसे ज्यादा यहाँ पर अभी इस पर्टिकुलर उसमें चला भी था। इसके अलावा NIFTY PSU BANK की भी बात करें तो देखिए ये सेक्टर भी अच्छा खासा चला था। ओके, ऐसा नहीं है कि चीजें ऊपर ही जाती रहेगी, <coughs> सॉरी, ऊपर जाके नीचे भी आना होता है। ये एक सेक्टर चीजें होती है कि इस तरीके से पहले इस इससे भगाया जाएगा फिर उससे भगाया जाएगा, क्योंकि ऑपरेटर के पास या किसी भी बंदे के पास इतना पैसा नहीं होता कि वो एक ही चीज में पैसा लगाता रहे लगाता रहे और उसकी कि इसमें भी लगा दे उसमें भी लगा दे और सब सेक्टर को एक साथ लेके भागे। तो अभी बैंकिंग भगाया था, अब शायद केमिकल्स या फार्मा के सेक्टर काफी टाइम से भागे नहीं है तो शायद उन्हें भगाए। IT तो IT के नंबर अच्छे खासे आए, शायद IT को यहाँ पर भगाता हुआ दिखाई दे दोबारा। तो किसी भी सेक्टर को यहाँ पर दोबारा भगाया जा सकता है, तो उसके लिए प्रिपेयर रहिए, पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाइड करके रखिए और थोड़ी सी यहाँ पर भी मैसिव गिरावट यहाँ पर आ सकती है। अगर यहाँ सपोर्ट की बात करें तो पहला सपोर्ट मुझे यहाँ पर नजर आता है दो हज़ार छह सौ अड़सठ, जो कि लगभग ग्यारह सौ पॉइंट की गिरावट है। उसके बाद अगर यहाँ पर फिर भी गिरावट होती है तो एक अच्छा सपोर्ट यहाँ पर पच्चीस सौ बयासी रुपए पर पॉइंट्स पर आता है, जो कि यहाँ पर अच्छी खासी यहाँ पर भी गिरावट होती हुई दिखाई दे रही है। तो ये हो गया। इसके अलावा हम बात करेंगे NIFTY IT की। NIFTY IT के इंडेक्स की अगर हम बात करते हैं तो NIFTY IT का इंडेक्स भी आपके सामने है। देखिए ये यहाँ पर कंसोलिडेशन फेज पे चल रहा है। यहाँ पर जो गिरावट होनी थी होली, अगर इसमें थोड़ी सी और गिरावट होती है तो बेहतरीन सपोर्ट केवल यही है तीन हजार चौंतीस हजार चार सौ पंद्रह रुपए का, जो कि क्या कहते हैं लगभग चार सौ पॉइंट की यहाँ पर गिरावट दिखाई दे रही है। तो यही एक यहाँ पर ही कंसोलिडेशन करके ये चीजें ऊपर जानी है। ये शायद थोड़ी बहुत नीचे आई तो थोड़ी बहुत और नीचे आ सकती है, उसको कोई प्रोडिक्शन नहीं है। जब नीचे गिरेगी गिरेगी सेल ऑफ सेल ऑफ होगा तो ये इसमें भी गिरावट आ सकती है। बट यहाँ पर अगर देखें फाइनली तो फाइनली ऊपर चीजें जानी है। और यहाँ पर निफ्टी में एक अच्छा खासा स्मॉल कप विद हैंडल पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। अगर हम देखें तो यहाँ पर ये कप बन रहा है और यहाँ पर अगर हम देखें तो ये हैंडल बन रहा है और ये कप विद हैंडल पैटर्न के हिसाब से चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई दे रही है। और यहाँ पर एक अच्छा खासा यहाँ पर चार्ट पैटर्न भी बनता हुआ नजर आ रहा है। और इस चार्ट पैटर्न के हिसाब से अगर देखें तो यहाँ पर निफ्टी का जो IT index है ये अच्छा खासा यहाँ पर भागता हुआ दिखाई दे सकता है। यहाँ पर ये टारगेट इसके और बेहतरीन आते हुए दिखाई दे रहे हैं, लगभग चालीस हजार का टारगेट, छह हजार पॉइंट्स और ऊपर जा सकता है। तो थोड़ा सा इसकी तरफ ध्यान दीजिए। तो इसी तरीके से निफ्टी फाइनेंशियल्स हो गए या अलग अलग सेक्टर्स हो गए, उनकी तरफ ध्यान दीजिए। Nifty chemical sector I think कोई है नहीं, वरना उसकी भी हम एक बार देख लेते। ऑटो ऑटो सेक्टर भी यहाँ पर चल सकता है, एफएमसीजी सेक्टर भी यहाँ पर, एफएमसीजी की तरफ ध्यान दीजिए क्योंकि एफएमसीजी में एक मैसिव करेक्शन आ चुका है और एक यहाँ पर सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। तो बेहतरीन शेयर यहाँ पर एक कंसोलिडेशन फेज पे चल रहे हैं, जैसे कि एच यू एल हो गया, ब्रिटानिया हो गया, काफी टू हंड्रेड डी एम ए के नीचे आ रहे हैं। तो इन शेयरों की तरफ भी ध्यान दीजिए। H D F C A M C पे ध्यान दीजिए, ये शेयर भागते हुए नजर आएंगे सिंपल। और ये चीजें सारी बेहतरीन नजर आ रही है। यहाँ से ऊपर ही जाना है, एक आध दिन की और गिरावट होती है तो कह नहीं सकते। यहाँ पर कंसोलिडेट, कुछ चीजें कंसोलिडेट करके ऊपर जाएंगी, कुछ चीजें डायरेक्ट ऊपर जाएंगी। अब देखते हैं कहाँ पर पैसा कहाँ पर लग रहा है, क्योंकि यहाँ पर नायका का भी आईपीओ आया है, लोग वहां पर भी एग्रेसिवली बाइंग कर रहे हैं और भी बहुत सारे आईपीओ आ रहे हैं, तो इसके लिए भी पैसे यहाँ पर जुटा रहे हैं ताकि वहां पर लगा सके। तो ये सारी चीजें माइंड में चल रही है, बट हमें सबको आईपीओ मिलेगा ये जरूरी नहीं है। और तो आईपीओ मिल भी जाएगा तो सब वैल्यूएशन वगैरह सब चीज देखनी होती है, वो आंख बंद करके नहीं कूदना होता। तो इस चीज को थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान दीजिए, चीजें अच्छी होती जा रही है, पैसा डर के निकालने की कोई जरूरत नहीं है, पैसा लगाए बस टाइम पे जब चीजें ऊपर जाए तो वहां पर निकालना बहुत जरूरी है। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करिएगा और INVESTFOREVER हमारे चैनल को सपोर्ट करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। हमारी सर्विस चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में नंबर नंबर है, कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, पिंग कर सकते हैं। So thank you so much, God bless.